Hello friends, tree बनाने के लिए हम एक plastic की बोतल लेंगे और इसे यहाँ से कटिंग कर लेंगे। ये कट हो चुका है। अब हमें इस बोतल का सिर्फ सेंटर वाला पार्ट चाहिए। इसे हम दरमियान से कटिंग करेंगे और इस पार्ट को अलहदा कर लेंगे। अब एक पेपर लीजिए और उस पेपर को इस शेप में कटिंग कर लीजिए। कटिंग करने के बाद हम इसी पेपर को इसी plastic की बोतल के ऊपर रखेंगे और जिस डिज़ाइन में हमने इस पेपर को कटिंग किया है, इसी डिज़ाइन में हम इस plastic की बोतल को कटिंग कर लेंगे। कटिंग कर लेने के बाद इसको सेंटर से अच्छी तरह से प्रेस कर लेंगे और जहाँ से हमने दरमियान से निशान लगाया है, यहीं से हम इसकी लीफ की डिज़ाइनिंग कट करेंगे। वीडियो में आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से इसे कटिंग कर रही हूँ। इसे हम नोकदार शेप में कटिंग करेंगे और इसी डिज़ाइन में हम इसका पूरा लीफ कट कर लेंगे। साइड से भी इसे इस तरह से कट कर लीजिए कि इसकी शेप गोलाई में बने। ये देखिए, इसे मैंने हाफ में कटिंग कर लिया है। जिस शेप में मैंने ये कटिंग किया है, इसी शेप में मैं बाकी का लीफ भी कट कर लूँगी। आपने इसकी नोकीली शेप का ख़ास ख्याल रखना है। लीफ हमारा रेडी हो चुका है। इसी तरीके से मैंने कुछ और लीव्स भी कट कर लिए हैं। आप कोई सा भी पेपर ले लेंगे। मेरे पास ग्रीन है, अगर आपके पास ये कलर अवेलेबल नहीं है तो आप कोई सा भी ले सकते हैं। इसको हम डबल करके रोल कर लेंगे, जैसे मैं इसे रोल कर रही हूँ। रोल करने के बाद हम इसे ऊपर से कुछ इस तरह से कट कर लेंगे और इस रोल को कवर करने के लिए हम एक ग्रीन रिबन का इस्तेमाल करेंगे। रिबन इजीली अवेलेबल होता है हर जगह पर, लेकिन अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पे ग्रीन कलर का कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने सिर्फ इस रोल किए हुए पेपर को इससे कवर करना है। इसको हम कवर करते जाएंगे और साथ के साथ जो हमने लीफ कटिंग किए हैं, इन लीफ को हम इसके साथ अटैच करते जाएंगे। सबसे पहले आप एक लीफ लीजिए और उसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड में दूसरा लीफ भी लगा लीजिए। इसके बाद हम इसे थोड़ा सा नीचे की तरफ एक लीफ अटैच करेंगे। इसी तरीके से आप इस पूरे रोल किए हुए पेपर पर लीफ अटैच कर लीजिए।
यहाँ तक काम मुकम्मल हो गया। ट्री हमारा आलमोस्ट रेडी हो चुका है। इसको अब आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जिस शेप में करना चाहते हैं उस शेप में सेट कर लीजिए। Plastic होने की वजह से आप जिस शेप में चाहें बहुत ही आसानी के साथ इसे वहीं पर सेट कर लेंगे। इसको मैंने अच्छे से सेट कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है। अब मेरे पास एक पुराना गुलदान पड़ा हुआ था, इसको हम इसके ऊपर लगा देंगे, बड़े आराम से इसे सेट कर लेंगे। एक बहुत ही खूबसूरत artificial plant हमारा रेडी हो चुका है विद ज़ीरो कॉस्ट, और आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।